हेलो फ्रेंड्स, इस रेड बटन को दबाकर आप हमारा चैनल फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं, ये पूरी तरह मुफ्त है। और इस बेल आइकन को दबाकर आप हमारे आने वाले हर वीडियो का लुत्फ उठा सकते हैं।
REVEALINGEYES के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सौरभ। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब है आप उन करोड़ों लाखों लोगों में हैं जो सच में beautiful बनना चाहते हैं। आज मैं यहाँ कोई ब्यूटी प्रोडक्ट की बात नहीं करने वाला हूँ और ना कोई ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जो रातों रात आपको गोरा कर दे। मगर सच मानिए, अगर आपने यह वीडियो पूरा देखा तो शायद सच में आप सुंदरता को प्राप्त कर लें। beautiful बनने के लिए हमें सबसे पहले इसके पीछे की साइंस को समझना होगा। आपकी नज़रों में इस दुनिया में सबसे सुंदर कौन है? इंसान के बच्चे, जानवर के बच्चे, फूल पौधे या भगवान? आपने इन सभी को कभी भी बदसूरत नहीं देखा होगा। मगर ऐसा क्यों होता है? ये सभी बेहद खूबसूरत हैं, इनके चेहरों में एक अलग सी चमक है और वो हमेशा ही हमें मोहित कर लेती है। अगर हमने इसका जवाब खोज लिया तो हम दुनिया के सबसे खूबसूरत इंसान बन जाएंगे। और इसका जवाब हमें इस्लाम की एक कहानी में मिलता है। एक बार की बात है, एक बहुत अमीर व्यापारी था जिसकी चार बीवियां थीं। वह अपनी चौथी बीवी से बहुत प्यार करता था। वह उसका बहुत ध्यान रखता था और उसे दुनिया की हर वस्तु लाकर देता था। वो अपनी तीसरी बीवी को भी बहुत चाहता था। उसे उस पर गर्व था। वह हमेशा अपने दोस्तों के बीच उसकी वजह से चर्चा का विषय बना रहता था, जिस कारण उसे डर भी लगता था कि वह कभी किसी और के साथ ना चली जाए। वह अपनी दूसरी बीवी को भी प्यार करता था। वह हमेशा धैर्य से काम लेती थी और उसके बड़े बड़े फैसलों में उसका साथ देती थी। जब कभी भी व्यापारी कोई परेशानी में होता, तब वह अपनी दूसरी बीवी के पास चला जाता और वह उसकी परेशानियों को चुटकी में हल कर देती। व्यापारी की पहली बीवी उसकी सबसे वफादार थी। वह घर संभालती थी और उसके व्यापार को बढ़ाने में उसकी मदद भी करती थी। उसके बावजूद व्यापारी अपनी पहली बीवी को प्यार नहीं करता था, जबकि वह उसे बहुत प्यार करती थी। एक दिन व्यापारी बीमार पड़ गया और उसे पता चला कि वह चंद दिनों का मेहमान है। उसने अपनी खुशनुमा जिंदगी के बारे में सोचा। उसने सोचा, मेरी चार बीवियां हैं, मगर मैं अकेला ही जा रहा हूँ, मैं कितना अकेला रहूँगा। इसलिए उसने अपनी चौथी बीवी से पूछा, मैं तुम्हें सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ, तुम्हें दुनिया की हर चीज़ ला के दी और खुशियाँ भी दी। अब जब मैं मर रहा हूँ तो क्या तुम मेरे साथ चलोगी?
कभी नहीं, उसकी चौथी बीवी ने कहा। उसकी इस बात ने व्यापारी के दिल पर छुरियां चला दी। फिर उसने अपनी तीसरी बीवी से पूछा कि सारी ज़िंदगी मैंने तुम्हें प्यार किया, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? उसकी तीसरी बीवी ने जवाब दिया, यहाँ ज़िंदगी बहुत खुशनुमा है, मैं तो जब तुम मर जाओगे तब मैं दूसरी शादी कर लूँगी। ऐसा सुनते ही व्यापारी का दिल ठंडा पड़ गया। इसके बाद उसने अपनी दूसरी बीवी से पूछा, मैं हमेशा तुम्हारे पास मदद के लिए आया हूँ और तुमने हमेशा ही मेरी मदद की है। आज फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। आज जब मैं मर रहा हूँ तो क्या तुम मेरे साथ चलोगी? मुझे माफ़ करना, इस बार मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकती। मैं तो बस तुम्हारी कब्र तक तुम्हें छोड़ सकती हूँ। यह सुनकर व्यापारी बहुत उदास हो गया और उसे लगा कि वह अभी ही मर जाएगा। तभी एक आवाज़ आई, मैं तुम्हारे साथ चलूँगी, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम कहाँ जा रहे हो। व्यापारी ने उधर देखा तो वहाँ उसकी पहली बीवी खड़ी थी, बहुत ही बेचारी सी हालत में। कोई भी उसे देखकर कह सकता था कि वह कुपोषित है और जल्द ही मरने वाली है। व्यापारी ने सोचा कि शायद मैं इसे प्यार करता और इसकी देखभाल करता तो आज ये इतनी बेचारी ना होती। अब आप सोच रहे होंगे कि इस कहानी का खूबसूरती से क्या वास्ता, तो हम अपने प्रश्न को इस कहानी में खोजते हैं। बच्चे भगवान या फूल पौधे इतने सुंदर क्यों होते हैं? जब कभी भी आप भगवान की तस्वीर देखते हैं तो पाते हैं कि उनके पीछे एक चक्र बना हुआ है। वह चक्र हम सबके पास होता है और उस चक्र को औरा मंडल या आभा मंडल कहते हैं। यही बच्चों में भी होता है, जिस कारण वह सुंदर दिखते हैं। मगर जब हम धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं तब यह कहीं खो जाता है। पर क्यों? इस कहानी के अनुसार हम सभी के पास चार बीवियां होती हैं, जिसमें चौथी बीवी होती है हमारा शरीर। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप अपने शरीर को कितना सजा कर रखते हैं या कितनी उसकी केयर करते हैं। जब आप मरेंगे तब वह यहीं रह जाएगा। हमारी तीसरी बीवी होती है हमारा रुतबा, हमारा स्टैंडर्ड, हमारी प्रॉपर्टी। जैसे ही हम मरते हैं वह किसी और की हो जाती है। दूसरी बीवी होती है हमारी फैमिली और फ्रेंड्स। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप इनके कितने करीब हैं, यह तो बस आपको आपकी कब्र तक छोड़कर आएंगे। और चौथी बीवी होती है हमारी आत्मा, जिसे हम हमेशा ही निगलेक्ट करते हैं, बुरे कर्म करते हैं और अपने आप को धोखा देते हैं। बस यही है जो हमारे साथ जाने वाली है जहाँ भी हम जाएंगे। इसलिए हमें उसे स्वस्थ रखना चाहिए। बुरे कर्म के कारण हमारा औरा मंडल या आभा मंडल बिगड़ जाता है, जिस कारण हम बदसूरत हो जाते हैं। जब तक हम अपनी अंदर की खूबसूरती को नहीं पहचानेंगे तब तक हम खूबसूरत नहीं हो सकते। बच्चे चाहे किसी की भी हों, जानवर या इंसान के, हमेशा इसलिए सुंदर होते हैं क्योंकि उनकी आत्मा सुंदर होती है और वो छल, कपट और द्वेष से बहुत ऊपर होते हैं। अगर आप भी वैसे ही बनना चाहते हैं तो सबसे पहले खुद से प्यार करें, अपने आप को कोसना बंद करें। उनसे प्यार करने की कोशिश करें जो आपसे प्यार करते हैं। स्वार्थी ना बने, क्योंकि इस दुनिया में हमारा कुछ भी नहीं, तो क्यों सिर्फ हम अपने बारे में सोच रहे हैं। सच्चा प्यार करें और सच्चाई से प्यार लें। आज के एपिसोड में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, comment करें, अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। इस तरह के दिलचस्प वीडियो को देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।